हालो स्टुडेंट एसे मेजुकेशन सर्वीशेस को पीचल यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है तो आज मैं आपको बात करने जा रहा हूं उत्रा खंड हर्याना आयूस कौंसलिंग के बारे में तो उसमें मैं बताऊंगा क्या है सेडूल कबसे होगी कौंसलिंग तो जानते हैं क्या है आयूरुबेदा का कौंसलिंग का सेडूल तो यह 6 अगस्ट 2019 को ही पब्लिश्ट कर दिया था उत्रा खंड को पीचल साइट पर आप वहां सभी आप देख सकते हैं उत्रा खंड का ओपीचल साइट है www.uau.ac.in पर आप जाके विजिट कर सकते हैं यहां आप जो फर्स्ट अंकर रिश्टेशन का दे दिया हुआ है वह 10 अगस्ति हूने से 18 अगस्ति तक कि चलेगा फर्स्ट आउन का रिश्टेशन और मेलीट्सरी जो पब्लिश्ट होगा वह आपको 20 अगस्ट 2019 को सामको 5 बज़े तक मेरिट लिस्ट आजाएगा आप उत्रा खड़के आप ओपिशल साइट पर विजिट करके आप मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं कि इनका मेरिट लिस्ट में नेम है या नहीं है इसके बाद अगस्ट 2019 से 22 अगस्ट 2019 के मद्धे में आपका च्वाइस फिलिंग होगा और डिकलेशन आप रिजल्ट याने कि रिजल्ट दो डिकलियर होगा 24 अगस्ट 2019 को सामको 5 बज़े तक लास्ट अगस्ट 2019 से 28 अगस्ट 2019 के बीच आपको कॉलेश ज्वाइन करना है और जो फर्स्ट टाउन में किसी भी करया नहीं कर पाया थे वह सकेंड डाउन में फिर कर सकते हैं इसके बाद फर्स्ट टाउन के बाद सकेंड डाउन होता है सकेंड डाउन में आपका होगा ओलन रिस्टेशन का जो आपको फ्रेस रिस्टेशन का डेट रखा होगा है 21 अगस्ट 2019 से 4 सितंबर 2019 तक चलेगा फर्स्ट टाउन का इसमें दिया हुआ है जिसे फर्स्ट डाउन में सीट मिला हो सकेंड डाउन में सीट रैंक अप्ग्रेडर्शन के लिए कॉलेज अप्ग्रेड करने के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं इसका जो सकेंड डाउन को मेरिट लिस्ट जो आएगा वो पपलिष्ट होगा 6 सितंबर 2019 को साम को 5 बजे, च्वाइस फिलिंग जो होगा वो होगा आपको 7 सितंबर 2019 से 8 सितंबर 2019 के बीच में देकलियर अप्रिजाल्ट यानि के ल Mysteries जो आएगा अलौटमेंट आहाओ 11 सितंबर 2019 को साम 5 बजे तक और कॉलेज जोईन करना है या रिपोर्ट करना हो 12 सेतंबर 2019 से 16 सिपंबर 2019 को सम 5 बते तक और फर्स्ट डाउन और स्केंड डाउन के बाद होता है थर्ड डाउन जिसे की मौपा पृट ौञ भी बोलते हैं जी सेकी सीतंबर 2019 के मध्या होगा और इसका जो मेरिट लिस्ट आएगा मोपापरांड का वो 21 सेतंबर 2019 को आएगा और आपका जो सारा प्रोसेस होगा जैसे रिपोर्टिंग सारा प्रोसेस होगा वो फिजियो रिपोर्टिंग इन उत्राखंड आयरुवेदिक इनुवर्सिटी में होगा इसमें जाके आपको सारा चीज करना है 23 सेतंबर 2019 को आल कॉल्सिंग प्रोसेस लाज लास्ट डेट आफ आपको ज्वाइनिंग का होगा अलोटेट कॉलेज का ट् सेतंबर 2019 से 25 सेटंबर 2019 तक यह था आपका उत्राखंड का सेडूल अब मैं आपको बताने जा रहा हूं हर्याना का सेडूल क्या है सेडूल तो बात करते हर्याना का तो हर्याना से पहले मैं बता दो उत्राखंड के बारे में तो उत्राखंड में बहुत ही अच्छे-च्छ या प्राइबेट के लिए लेकिन आउटसाइडर स्टुडेंट के लिए प्राइबेट गौश्च में प्रेमेंट सीट पर हुआ था तो यह था आपका पूरी अपडेट अब नेक्षा स्टाट करता हूं हर्याना का तो हर्याना स्टेट ने भी सेडूल जारी कर दिया है जो हर्याना से स्टुडेंट है हो हर्याना को अपिशल साइड पर www.skau.nic.in पर जाके विजिट करके सारी जनकाड़ी ले सकते हैं तो क्या है तो हर्याना का सीडूल जो है से 8 अगस्ट 2019 को पब्लिश्ट किया जुबा के 11 बज़े से और 13 अगस्ट 2019 को संपाथ बज़े तक चलेगा और डॉक्वेंट फिर्विकेशन कराना है वह आपको 14 अगस्ट 2019 से 16 अगस्ट 2019 और 17 अगस्ट 2019 तक चलेगा इसमें दियावा मेडिकल बोर्ड ऑफ पी डावलू डी कंडिडेट्स एट पी जी आई एमस रोष्टक फोर बेंचमार्क डिजबिलिटी सेट्रिफिकेट जो है वह आप जो है सब 14 अगस्ट 2019 को जाकर वहां पर किलियर कर सकते हैं नेक्स्ट प 2019 को होगा आपको कॉलेज में जो आपको ज्वाइनिंग करना है ज्वाइनिंग करने का जो डेट है वह है 28 अगस्त से ही स्टार्ट हो जाएगा फाइनली यह लोकेस्ट ऑफ सीट जो कि आपको फर्स्ट सितंबर 2019 तक चलेगा सकेंड राउंड कॉंसलिंग का जो रिश्टेशन होगा जो फर्स्ट राउंड में किसी कारन वस या फिर जो पाटिसिपेट नहीं कर पाया थे रिश्ट 2019 को सुबह 9 बजे से आपको 3 सितंबर 2019 को साम पांच बे तक रिश्टेशन करके सारे प्रोसेस कर सकते हैं इसके बाद आपको फर्स्ट अन स्रकेंड राउंड के बाद भी जो वेकैंसी होती हो मौपा पराउंड के लिए कौंसलिंग की जाती है जो फर्स्ट अन और 2019 को साम पांच बजे तक कर सकते हैं यह था आज का सीडूल तो बात करता हूं हर्याना में कुछ अच्छे अच्छे कॉलेज हैं जो स्टुडेंट हर्याना से हैं हर्याना के लिए पाटिसिपेट करें तो जिया दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही आप बाकी आप यह तीजे थाइंक यू दोस्तों